हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू पावप्लाइन गुर जी इस वीडियो में हम डिस्केशन करेंगे एक थर्माल पावप्लाइन इंटर्वु में पूछे जाने बाले एक बॉलर से रिलेटेड एक बहरी बहरी इंपोटन कुश्चन के बारे में कुश्चन है बॉलर का वार्किंग प्रे Tibut Reott looked बॉयलर को कैसे क्लासिफाई किया गया है यानि कि एक बॉयलर कितने प्रकार का होता है एक रोडिंग टू बॉयलर वार्किंग ब्रेशर ओके तो उम्मिद करता हूं इस वीडियो देखने के बाद इस कुश्चन का अंसर आप अच्छे से बॉल पाएंगे तो चले डिस्कुस प्रेशर नमबर वान में लो प्रेशर बॉयलर ओके नमबर टू में हाई प्रेशर बॉयलर नमबर थ्री में सब क्रिटिकल बॉयलर नमबर फॉर में शूपर क्रिटिकल बॉयलर ओके तो इस चारव प्रकार का बॉयलर रहता है एक्रोडिंग टू वार्किंग प्रेशर तो लो प्रेशर बॉयलर का रेंज क्या है पहले चली जान लेते हैं लो प्रेशर बॉयलर हम किसको कहेंगे जिसका वार्किंग प्रेशर आपका लेस्दैन अइटी वार्टि बॉयलर का इस बॉयलर का सोरी लेस्दन आओ है जिस्पॉयलर का वार्किंग प्रेशर लेस्दैन एटी बार होगा उसको हम low pressure boiler कहेंगे high pressure boiler जिसका working pressure more than 80 बार होगा उसको हम high pressure boiler कहेंगे sub critical boiler जिसका working pressure less than 220 बार होगा उसको हम sub critical boiler कहेंगे super critical boiler जिसका working pressure more than 220 बार होगा उके तो ऐसे boiler का working pressure के अनुशार हम boiler को चारो प्रकार में भाग करते हैं low, high, sub critical super critical boiler उमिद करता हूँ इस वीडियो देखने के बाद आप इस question का answer को बॉल पाएंगे वीडियो का अन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद thank you very much झाल झाल